व्यूव स्कृपिया ध्यान दे, बेल आइकॉन दबाए और एडूरेका हिंदी यूट्यूब चैनल की कोई वीडियो मिसना करें हाई दोस्तों स्वागत आपका एक बार फिर से एडूरेका के यूट्यूब चैनल पर और आज का हमारा टॉपिक है आपको बताना चाहूंगा इससे पहले भी हमने बहुत सारी वीडियो ऑड़ेका डाली है जिसमें हमने काफी तापिक कवर किया है तो आज हमें काफी तापिक कवर कवर रहे हैं Cloud Formation अब Cloud Formation क्या है? आए जानते हैं सबसे पहले हम बात करूँगा कि हमारा Agenda क्या है? हम जानेंगे Cloud Formation क्यों चाहिए? क्या होता है? JSON structure कौन सा यूज होता है? कैसा JSON होता है? और फिर हम करेंगे Last Me Day में देखे, सबसे पहले Cloud Formation क्यों चाहिए? अब एक service को launch करने के लिए मालीजीए मुझे एक application launch करने है उसके लिए मुझे 15 service रण करने है और मुझे थोटो टाइम के बाद हर एक module के लिए या मालीजीए हर छुटोटोटे मेरे office के अंदर कुछ section से इनके लिए अब मुझे वह सब सेटा अगर मैं खुझ से करूंगा 15-20 application और उनके उपर कुछ 15 software अगर आप रेल ताम में देखेंगे करीब-करीब आपका चार दिन ना process है आप इस process को एकड़ मॉटमेट कर सकते है जो आपका less than 1 hour में जीज़ खतम होते है जो के चार दिन में देखम होते है initial time taking रहेगा लेकिन उसके बाद हो बहुत आसान हो जाएगा कैसे अब इतनी सारी services को manage करने के लिए मुझे एक एकर के service run करने पड़ेगी software install करना पड़ेगा लेकिन मैं आप अगर आपको बोलू पड़ेगा उसके दद सब कुछ configure कर देजिए next time जब भी आपको machine को run करना है जब भी वह instance बनाना है simply जाहिए और उस template को consume कर लिए यह cloud formation basically cloud formation क्या करता है आपकी multiple services के manage करने के काम आता है multiple services को merge करके एक service में डाल देजिए और जब यह multiple services run करनी है उनको run करने के बजाए सिर्फ एक service run करने पड़ेगी हमारी cloud formation की जिसके थू हमारा template design execute हो सकता है basically cloud formation एक service है जो कम से कम time spent करे हुए और focus करता है आपके application के उपर देखें cloud formation उसका उस तो behind the scene कुछ बराना बढ़ेगा अब जो template construct करना पड़ेगा अब जो template construct करना पड़ता है उसका formula होता है JSON अब इसका मतलब यह नहीं कि मुले coding जीग नहीं पड़ेगी cloud formation में काम करने के लिए लेकिन एक JSON structure का आना मुझे बहुत जरूरी है तो मुझे JSON structure बनाना पड़ेगा उसके through में cloud formation किये किस तरह की application है क्या बने का में जो उसके सराउंड करेगा जो उन रं करने के लिए एक टाज साहिए या फिर कुछ आउटलाइस साहिए मालीजे मैंने डेटाबेस सेटप किया वो मैं सेटप करूँगा मैपिंग मुझे कौन से सर्विस किस सर्माप करनी है कंडिशन कैसे कैसे सर्विस map होंगी कौन कौन सर्विस किस चीज सर्माप होएंगी आउट्पुट में क्या आना चाहिए और कौन कौन से रिसोर्स अने बने परे है इन सब चेज़़ों कंबाइन करके एक JSON format ready होता है So, देखे, इस तरह से JSON format होता है मालने जिए मुझे एक bucket बनाना है S3 का मैंने बोला कि name of your bucket type of, type क्या उसका, resource type Basically, इसको करके दिखाता हूँ कि कैसे एक cloud formation आपको help करता है किसी एक template को design करने है हम AWS के control पर जाते हैं और अगर मैं services के अंदर search करता हूँ cloud formation करके formation करके ये एक service है अब यहाँ पर अपना stack plate करेंगे या तो हम template ready made use करेंगे या फिर हम design करेंगे template को मैं design करता हूँ template को अब template design करने के लिए देखे कैसे हमर पर drag and drop होता है इस तरह का feature आपका normal programming में एक node rate आता है वो देता है उसके लावा JS plump यहाँ feature देते है अब अगर मुझे S3 की service बनाना है यह template बनाना है मैं पले S3 search करूँगा bucket को drag करके यहाँ ले आँ अब जैसी मैं bucket को यहाँ पर लाया देखे नीचे इस ते मुझे उसका JSON design करके देदिया अब देखे इसके अंदर resource है resource का नाम है type है और उसकी property आपको set कर देखे और मालेज़ आप इसको नाम चेंज कर जाते है मैं डाला addureka sf या फिर cf cloud for each उसके बाद अब यहाँ पर क्लिक कीजिए यहाँ टेम्पलेट इसको लाँच करेगा आपके लाँचिंग इंप्रेटिंग अप्डेटिंग अस्ताक बाद आप प्रिटाइट करेगा एक पेज के ऊपर जहांपर आपको कुछ इंफोर्मिक्शन फिल करनी है इस तेम्पलेट के लिए ना अन इस पेज हम क्या करेंगे कि इस पे नेश्पे करेंगे करेंगे कुछ डिस्क्रिप्शन आइड करनी है स्टैक का नेम एड करना है इसे मैंने बोला एस्ट्री एडिवरेका देन आल किक नेक्स्ट कुछ की और टाइग अगर हम कुछ आयम करना है तो हम सब दिफाइन कर सकते हैं बनक राकोंगा एक क्लिक नेक्स्ट आपकने क्रिएट कर दिया अब इसका प्रोसेश चलेगा इस्टैक को एक क्रिएट करना स्टाट करेंगा अभी यह स्टेटस का क्रीटिन प्रोग्रेस है जब पूरा create हो जाएगा तो हम अपने S3 bucket के अंदर जाएगे और वहाँ पर हमें यह stack प्रॉपर एक template डिजाइन हुआ मिनेगा although थोड़ा time लेता है यह एक stack को create कर रहे हैं because इसको प्रॉपर एक structure बनाना है कि next time अगर वह जोद पढ़ती है तो वहीं से launch हो सके तो इस तरह से आप एक cloud formation से आप प्रॉपर एक template डिजाइन कर सकते हो और उस template से आप एक प्रॉपर machine launch कर सकते हो अगर मैं इसको refresh करता हूँ तो देखे एक complete हुआ और अगर हम S3 bucket करने जाते हैं देखे एक इस तरह हमारी bucket में करने टेंप्लेट रेडिक इस तरह से cloud formation आपका एक template design करता है और उस template को आप reuse कर सकते हो बार बार सेम जीज को launch करने के लिए अब मैं आपको दिखाता हूँ कि एक पूरा मालीज मुझे एक lamp stack design करना है तो उसके लिए मैं कैसे करूँगा तो मैं पूरा lamp stack को एक setup करते हैं cloud formation से और वो कैसे करेंगे मालीज मुझे नेया stack बनाना है तो मैं create stack करूँगा इन्होंने में कुछ sample template दे रखी है अब यहांज मैं sample template चूज करता हूँ अब इस template में में मेरे पास एक lamp stack का template होता है अब इस stack के अंदर हमार पास EC2 भी है एक instance के ओपर lamp का पूरा stack defined है देखिए यहां पे description है parameter है parameter घंदर हमार पास database का name डाल सकते हो connection string डाल सकते है password डाल सकते है instance का type डाल सकते है SSH का location डाल सकते है मतलब जो भी complication करने आप यहां पर कर सकते हो उसके बाद आप इसको next launch कर सकते हो सब्सक्राइब करने के लिए मुझे स्क्राइब करना पड़ेगा PHP डालना पड़ेगा server करना पड़ेगा EC2 machine सब्सक्राइब करने पड़ेगी लेकिन अब मुझे कुछ नहीं करना सबकुछ मैंने एक formation बना के रख लिए next time के लिए अब किसी को भी यह लाम्प स्टाइक करना है across मेरी डोमेन में वो simply इस मचिन को लांच करेगा या स्टैक को लांच करेगा और अपने आपसे तो हम नेक्स जाएंगे स्टैक का नाम यहां पर डालना होगा मालेजय में लिखता हूं एडियोरे का लाम्प यहां पर इसके पैरमेटर देने होंगे और SS का लोकेशन देना होगा तो अभी के लिए अगर मैं इसको इस तरह से डिफाइन कर देता हूं और अगर मैं नेक्स पैरमेटर के लिए जाता हूं यहां में इसे टैग महांगिया और हम आइए विए सारी पॉलसी और रिफाइन कर सकते हैं अब बेनेफिट यह है कि हमने लाम स्टैक मिला हमने अपने अपने आपसे सो कॉन्फिगर कर दिया और नेक्स तैम किसी को हमने कि अपने में हमने जाता हूं यहां नेक्स करेगी का एक पास pause सेट आप करता हूं मैं कनेक कर पाऊँगा लुए प्यूल्सेट नेक्स एट अपकि करते हैं яक्षेम इं घनल नेक्स करेंगे नेक्स करने के बाद यह लांच कान करेंगा हमारा गें एक क्लाउड़ पूरा stack तो अब यहां पर हमारा stack create हो जाएगा हम जो refresh करने देखते हैं देखें यह stack rate हुआ अभी क्या करेगा EC2 launch करेगा उस EC2 के अंजर यह हमारे लिए lamp stack को setup करके देगा तो अगर मैं EC2 के ओपर जाता हूं बटेख्टे दिए यहां पर हमारे एक मशीन लॉच हो जगी अब यह मशीन इनिसलाइज हो रही है जब रेडी होगी तो हम चैक करेंगे और कनेक्ट करके इसको शक्रेंगे यसरिश की बाद हम चैक करेंगे कि क्या हमारा मैसीग्वल इसकंदर इस्टाल है कि नहीं है अब यह सब कुछ setup अगर मुझे खुछ से करना पड़ा तो मुझे टाइम लगता मैं मशीन लांच करता, मुल्टिबल टर्मिनल खोलता, यह setup करता और हर बर वही चीज करता लेकिन अब cloud formation में एक template बना के रख सकता हूँ और उस templates के तुरू हर बार एक new machine launch कर सकता हूँ अब running instance करेंगे, अगर आप window machine यूज़ कर रहे हैं तो आप putty करेंगे और अगर आप Mac ये links यूज़ कर रहे हैं तो direct आप एक sh command run कर सकते हैं तो जो मेरे पास ये temp file है, मेरे documents के अंदर पड़ी हुई है तो first of all मेरे downloads के अंदर actually है तो मैं downloads folder के अंदर जाओंगा और यहां से सर्च करूँगा अब जब मेरे instance connect हो जाएगा तो मैं check कर सकता हूँ किस तरह DB है की नहीं अब मेरे instance connect हो गया, अब ये जो instance है, अगर मैं यहाँ पर mysql लिखता हूँ तो basically मेरे command execute हो रही है, तो point यह कि अब ये सब कुछ अगर मुझे खुछ से करना पड़ता तो मुझे time लगता, इन सब के लिए आपका best है AWS का cloud formation जिसके जुरू आप एक proper structure set up करके launch कर सकते हो, इसका use है आपका sml जे backup अगर आपको disaster recovery करनी है फटाक से एक instance launch करना है, या फिर कुछ ऐसा requirement आगा कि एक दम दर सेम तरह का instance launch करना है या फिर पुराना इससांस काम नहीं कर रहा है नहीं इससांस चाहिए, तो quick responses के लिए best है और although time selling है ही हर cases में सब्सक्राइब के लिए और हार तरह का AWS के लावा और भी बोथ courses है जो हम इस पर launch कर रहे हैं वो भी हिंदी में और हम AWS के अंदर इन सब के उपर प्रपर ट्रेनिंग में प्रवाइड करते हैं जिसमा प्रपर आपको AWS के multiple courses में certification के लिए प्रपर ट्रेनिंग देते हैं Thanks a lot, bye-bye, take care